आपका बहुत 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 वेलकम है एंड बहुत टाइम बाद आ रहा है मेरा व्लोग तो यह हमारा व्लोग है खाटू शाम जाने का देखो गई बहुत दिन से मैं बीजी थी ऐसी सब सुच चल गाता किसी न किसी काम में बीजी हो रहे थे बहुत सारे तो हार भी आ रहे है तो हम लोग बड़ी मुश्किलात में गएते हैं आप देखोंगे नहीं इतनी भीड ती अब मैं आपको बता हूं तो इधर ऐसा लगए था एक दूसरे के ऊपर चड़-चड़ कर जा रहे हैं लोग खाटू फाइरली हम बहुच गए गाईस सब लोग अब ये लोग भी बत अब लोग देखते हैं यहां से आप वोग यह वीडियो में चिप्स दे रही हैं आप सीवी अब सोच रहे हैं क्या करें क्या ना करें हम थोड़ा से थक गया है मतलब एक ता रश होता है गाईस कहां से आरे इतने लोग ये निसमज आ रहा है मुझे पूरी रात मतलब रोज आ रहे है रोज ट्रेनों में आ रहे है दर्शन करने रोज आ रहे है खतमी नहीं हो रहे है कुछ लोग हफते हफते में आ रहे है कुछ लोग महीने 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 इतने सारे लोग अभी दिखाती है हमारे साथ केतने सारे लोग ये ओनी दूची दीदी मम्मी पापा ये ये मैं ये दोनों जोने दाथ दिखा देती है इनकी लड़की दाथ दिखा देती है अभी अर्जुन मामा और गौरव गये उदर रूम बूम का पता करने कुछ तिरह में होई पर मिलता है हम आए हैं दिल्ली से खाटू शाम जी ठीक है मैं आपको बताऊंगी 500-600 रुपे में पूरा खाटू शाम जी का दर्शन वगयरा करना अपने घर से आना खाना पीना रहना रुकना कैसे कर सकते हैं ठीक है स्टार्टिं करेंगे हैं अपने टिकेट से हम ज़स्ट वन फर्टी रुपीज की टिकेट में प्रेइन के थिरू अपने घर के मैटरो से हम गय थे पुरानी दिल्ली हमने अपनी ट्रें लिए प्रे масс और यहां पर पहुच गए उसके बाद पहुचने के बाद हमने सिर्फ पैदल चलकर आया है धरम शाला के लिए यह 40 रुपीज में मात्र चोटे रुपीज में नहाने के लिए मिल रहा है आपको अपना बैग रखेने के लिए मिल रहा है उसके बाद आप उठा सकते हो यहां से निशान यह दुकान आपको सारे में दिख जाएंगी पचास रुपे में निशान आप लेकर अपने फूरा खाटुशाम के दर्शन तक जा सकते हो जाएंगे हम उसके बाद दर्शन करेंगे दर्शन हम 20-30 रुपे में वापस आएंगे रिंगस तक रिंगस से फिर 130 के अपने टिकेट से अपने घड़ जाएंगे फिर मैट्रों के 30 रुपे और बस इस बीच में हम खाएंगे एक बार खाना यह बच्चा मुझे बहुत परिसान करता है इस बीच में हम खाना खाएंगे तो यहाँ पर है एक ऐसी सूविदा आप अपना आईडी कार्ट लाएंगे तो आपको 40 रुपे में नहाने को मिलेगा बैग रखने को मिलेगा प्लस पच्छास रुबे में मिलेगी आपको पेट भर खाना तो आप पेट भर के खा सकते हो एक बार में ठीक है और इतना लंबा सफर होता निये गाईज यहाँ पर क्या आप दो तिन दिन दिन रुप हो ठीक है अब हम चलने वाले रस्ते बावे जाईज अपनी 140 रुपे वारी ध जाएज बहुत सारी वीड़ चल दिये सुबहे चौर पाज बजे भी हम उस टाइम पर आएदर मंदिर पे दिखाएंगे किसी वीड़ है चले कैसी में उसे चले फिर अगर जो प्रॉपर लाइन चलती रहती है अगर जो प्रॉपर लाइन चलती रहती है हम उसमें जाते हैं तो थोड़ा सा दूर से दर्शन होते हैं बाबा के और भीड़ वाली लाइन में रुके रहते हैं उसके बाद हम अंदर जाते हैं तो बिल्कुल क्लोस से दर्शन होत तो यहां पर हम आ गए थे ठीक है काफी पहले ही और यहां पर आरती चल रही थी सुबा के टाइम तो यह ब हुआ चीह बात है कि हमें आरती भी देखने को मिली यहां पर बहुत बड़ी स्किन पे चल भी रहा था थोड़ा सा और अंदर जाकर फिर पूरा डारेक्ट मंदिर बेहां जाते हैं बाबा के काफी बड़ी जगा पर हो गया है यह अग वैसे तो गाइस यहां पर फोन वगार अंदर अलाउड नहीं था बिल्कुल भी तो जितना हो सकता था मैंने बाहर क् पोन यूज करने नहीं दे रहते हैं मैंने जल्दी से चुपके से एक क्लिप बनाई आप लोगों के लिए फिर मैं मिलते हूं आपको नेक्स व्लॉग में व्लॉग कैसा लगा बताना मिलते हैं नेक्स व्लॉग में बाई गाईज